मित्रों, कथा बहुत ही सुंदर है, ध्यान से सुनिए। चलिए कथा को आगे बढ़ाते हैं।
उनके शरीर पर पुनः अनेक घाव थे जिस पर मक्खियां भिनभिना रही थी। उन्होंने अन्न जल ग्रहण करके नगर के बाहर को दौड़ लगा दी। इस बार वे जंगली जीवों से निपटने के लिए अपने साथ एक नुकीली लकड़ी का तना भी लेकर गए थे, परंतु इस बार जंगली जानवर नहीं बल्कि दस्यु दल ने उन्हें पकड़ लिया। ये डाकू जंगल में छुपकर राहगीरों को लूटा करते थे। मेरे परदादा जी ने उनकी कैद में बहुत कष्ट उठाए। वे उनका भोजन पकाते, वस्त्र धोते और उनका सामान ढोया करते। वे मेरे परदादा जी को भरपेट भोजन भी ना देते और तरह तरह की यातनाएं दिया करते थे। परदादा जी ने अपनी पुस्तक में लिखा था कि उनके भयानक पीड़ादायक दंडों से घबराकर कभी कभी परदादा जी सोचते कि काश वह उस नगर से बाहर ही ना आए होते। किसी प्रकार एक दिन अवसर पाकर वे वहां से भाग गए। रात का समय था, सभी डाकू नशे में चूर निद्रा मग्न थे और गलती से वे परदादा जी को बांधना भूल गए थे। जैसे ही परदादा जी को लगा कि सारे डाकू सो चुके हैं, वे वहां से भाग निकले। कुछ दूर जाने पर उन्हें अपने पीछे पदचाप सुनाई दिया। डाकुओं को उनके भागने की सूचना मिल चुकी थी और वे कई गुटों में बंटकर उन्हें पकड़ने आ चुके थे। मेरे परदादा जी जान लगाकर भागे। डाकू दाएं से आते तो वे बाएं भागते और बाएं से आते तो वे दाएं भागते। इस प्रकार भागते हुए वे ध्यानी में पुनः उसी नगर में प्रवेश कर गए। वे डाकू भी सिंह के समान ही नगर के बाहर से लौट गए। तब दादाजी को आभास हुआ कि यह मात्र संयोग नहीं था कि सिंह ने और फिर डाकुओं ने उन्हें नगर की ओर खदेड़ा, बल्कि यह उस नगर के श्राप का ही परिणाम था। मेरे परदादा को तब ज्ञात हुआ कि वे इस श्रापित नगर से बंध चुके हैं और इस सब का कहीं ना कहीं उस पुष्प से कुछ लेना देना था। ना जाने वो कैसा पुष्प था जो कभी मुरझाया ना था, ना झड़ता था, बल्कि सदैव खिला रहता था। उस पौधे पर वह एकमात्र पुष्प खिला था। मेरे परदादा को लगा यही पुष्प सारे फसाद की जड़ है, अतः उन्होंने पौधे पर से पुष्प तोड़कर फेंक दिया। पर यह क्या, अगले ही क्षण वहां नया पुष्प उग आया था।
जो पुष्प मेरे पूर्वज ने तोड़ा था वह विलुप्त हो चुका था। उन्होंने पेड़ उखाड़ने का प्रयास किया पर विफल रहे। पर दादाजी तब तक पुनः सम्मोहित हो चुके थे। कई दिनों के पश्चात मेरे पूर्वज इस प्रकार तीसरी बार सम्मोहन से बाहर निकले और नगर छोड़ने का प्रयास किया, परंतु एक भेड़िए के झुंड द्वारा वे वापस नगर में खदेड़ दिए गए। इस बार वे सीधे उस पौधे के पास गए और समझ गए कि यदि उन्हें इस नगर में जीना है तो हर कुछ समय पर उस पुष्प को सूंघना पड़ेगा ताकि सम्मोहन टूटा रहे। वे हर कुछ समय पर पुष्प को सूंघते ताकि उन्हें दर्द व भूख का एहसास होता रहे। ना वो सोते ना विश्राम करते, बस उस पुष्प को निहारते रहते। रात्रि में जागते रहने की उन्होंने यह युक्ति लगाई कि अपनी चोटी को एक डोरी की सहायता से पेड़ की डाल से बांध दिया करते थे। जैसे ही वह नींद से लुढ़कने लगते, उनके बाल खिंच जाते और वे सतर्क हो जाते। फिर एक दिन चमत्कार हुआ। संध्या का समय था। दादाजी सदा की तरह उस पुष्प के समीप बैठे उसे निहार रहे थे। तभी वह पुष्प स्वयं डाली से नीचे गिर गया और मेरे पूर्वज के देखते ही देखते वह पौधा विलुप्त हो गया, पर वह पुष्प वहीं पड़ा था। मेरे परदादा ने उसे उठाया और सोचा कि अब तो पुष्प टूट चुका है, शीघ्र नष्ट हो जाएगा और मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो जाएगा। तब वे कभी भी सम्मोहन से बाहर नहीं निकल सकेंगे और इसी नगर में उनके प्राण पखेरु उड़ जाएंगे। यही सोचते हुए वे उस पुष्प को हाथ में लिए बहुत समय तक रोते रहे। रोते रोते उन्हें कब गहरी नींद आ गई पता ही नहीं चला। जब वे उठे तो सुबह हो चुकी थी और उन्हें जोर से भूख लगी थी। उन्होंने फल खाया, पानी पिया और पुनः उस पौधे के पास पहुंचे, पर पौधा वहां ना था। उन्हें याद आया कि पिछली शाम को ही वह पौधा विलुप्त हो चुका था। तो क्या यह पौधा ही सम्मोहन का कारण था? यदि ऐसा था तो पौधा सूंघने पर सम्मोहन क्यों टूट जाता था? अनेक प्रश्न थे जो उन्हें परेशान कर रहे थे, पर दादाजी के अनुसार वे उस पौधे को उखाड़ने का प्रयास भी कर चुके थे। वह मजबूती से जमीन में गड़ा था। अचानक उसका नष्ट होना और नगर का सम्मोहन खत्म हो जाना एक सुखद चमत्कार था, जिसके लिए परदादा जी ने ईश्वर को धन्यवाद दिया। वह पुष्प वहीं भूमि पर पड़ा था। मेरे पूर्वज ने उसे उठाया, वह नगर से बाहर आ गए।
इस बार ना उन्हें शेर, ना भेड़िए, ना डाकू मिले, बल्कि एक सन्यासी से भेंट हुई। यह देखकर वे समझ गए कि वे अब उस नगर के सम्मोहन से बाहर आ चुके हैं। पर कैसे? अनेक सवाल लिए वह सन्यासी के समीप पहुंचे और पुष्प उनके चरणों में रखकर उन्हें प्रणाम किया। जब सन्यासी ने अपनी आंखें खोली तो मेरे पूर्वज ने उन्हें अपने साथ घटित हुई घटना बताई। तब सन्यासी ने बताया कि यह पुष्प देवी के आंसू कहलाता है और जिस नगरी में वे फंस गए थे वह अंधेर नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। ऋषि के अनुसार एक लाख वर्ष पूर्व उस नगर के लोगों ने एक बार बहुत बड़े यज्ञ का आयोजन किया था, जिसमें अनेक देवियों का आह्वान किया गया व उनका आशीर्वाद प्राप्त किया गया। तभी वहां मंत्रों से सम्मोहित होकर दुख, विषाद व पीड़ा की देवी यंत्रणा आ गई। लोग देवी को देखकर डर गए, क्योंकि देवी अपने भक्तों को उपहार में दुख व पीड़ा देती थी और मनुष्य दुख व पीड़ा नहीं चाहते थे। जब देवी को आभास हुआ कि वे वहां अवांछनीय अतिथि हैं तो वे अत्यंत दुखी हुई। धरती को असुर से मुक्त कराने में देवी ने अपना महान योगदान दिया था और आज ये मनुष्य उनके उपहार को भूल चुके हैं। वे देवी से भय खाते हैं तथा उनका सानिध्य नहीं चाहते। देवी की आंखों से कुछ आंसू की बूंदें धरती पर गिरी। इन्हीं से नेत्र नीर पाणी नामक पौधा उगा। देवी उस नगर से दुखी होकर सदा के लिए चली गई। जाते जाते उन्होंने नगरवासियों से कहा, यदि तुम सबकी यही इच्छा है कि तुम्हारे जीवन में कोई दुख व पीड़ा ना रहे तो मैं सदा के लिए यहां से चली जाती हूँ और अपने साथ यहाँ का सारा दुख व पीड़ा भी ले जाती हूँ। फिर भी यदि किसी को पीड़ा का महत्व जानना हो तो नेत्र नीर प्राणी तुम्हारी सहायता करे। देवी के इतना कहते ही यह पौधा उन पुष्पों से भर गया जो देवी के आंसू कहलाए। फलतः नगरवासियों को दुख व पीड़ा का कोई आभास न रहा। वे जैसे थे उसी दशा में खुश थे। जब तक तुम्हें पीड़ा ना हो तुम अपने घाव का उपचार क्यों करोगे? जब तक भूख तुम्हें दुख ना दे तुम भोजन क्यों ग्रहण करोगे? अतः वहां के लोग अत्यंत सुखपूर्वक रहते हुए आखिर मृत्यु को प्राप्त हुए। इस नगर का सम्मोहन कुछ समय के लिए इस पुष्प को सूंघने के कारण टूट जाता था। जो नगरवासी सम्मोहन टूटते ही बाहर जाने का प्रयास करते, वे इसी प्रकार वापस आ जाते। यद्यपि यह पुष्प दुर्लभ है, तथापि यह शापित भी है। इसका सेवन करने वाला भूख, प्यास, नींद, दर्द का एहसास खो देगा।
हजारों वर्ष पूर्व राजा विक्रम ने इस अधूरे यज्ञ को पूरा कर देवी यंत्रणा का आवाहन किया और देवी ने प्रसन्न होकर उनसे उपहार मांगने को कहा। विक्रम ने उपहार स्वरूप इस नगर के श्राप का अंत मांगा। देवी ने कहा, तथास्तु, जिस दिन इस पौधे से आखिरी पुष्प स्वतः ही गिर जाएगा, यह पौधा और श्राप दोनों विलुप्त हो जाएंगे। आज के बाद नए पुष्प इस पौधे पर नहीं खिल सकेंगे। आज के बाद नए पुष्प इस पौधे पर नहीं खिल सकेंगे, परंतु कोई भी मनुष्य इन्हें स्वयं नष्ट भी नहीं कर पाएगा। विक्रमादित्य ने देवी को धन्यवाद दिया और एक पुष्प जो उसी समय गिरा था उसे अपने साथ ले गए। इसके पुष्प सैकड़ों वर्षों तक खिले रह सकते थे। इस श्रापित नगर के विषय में जो नहीं जानते थे वे भूले भटके यहाँ फंस जाते थे। एक बार तुम नगर में प्रवेश करने से यहाँ के नागरिक हो जाते हो और देवी का श्राप तुम पर सवार हो जाता है। तुम सौभाग्यशाली हो कि आज इस श्राप का अंत होना था। पौधे ने स्वतः ही अपने अंतिम पुष्प का त्याग कर दिया, वरना जीवित रहते तुम्हारा यहां से निकलना असंभव था। देवी ने जाते जाते नगरवासियों के उपहार दिया कि देवी ने जाते जाते नगरवासियों के उपहार दिया कि वे चाहे तो अभी भी दुख को चुन सकते हैं। वे इस पुष्प को सूंघ कर दुख का महत्व जान तो जाते थे, पर उस नगर के लोगों ने दुख के साथ जीने की अपेक्षा सुख से मरने को महत्व दिया। इस प्रकार अनेक कष्ट उठाकर कई माह के पश्चात मेरे परदादा घर लौटे तो उन्होंने अपना अनुभव एक पुस्तक में लिखा, जो हमारी पारिवारिक इतिहास की पहली पुस्तक है। यह पुष्प अत्यंत चमत्कारी परंतु श्रापित है। इसका सेवन करने वाला दुख, पीड़ा व अवसाद से मुक्त हो जाता है। यदि उसे चोट भी लगी हो तो पीड़ा नहीं होती, फलतः वह उपचार नहीं करेगा। यदि उसे भूख लगी व खाने को कुछ न रहा तो भी वह भोजन की तलाश न करेगा, क्योंकि उसे भूख की पीड़ा ना होगी। यदि वह रोगी हुआ तो भी स्वयं का उपचार नहीं करेगा। ओह, यह तो भयानक है, यह तो बहुत दुखद कहानी है, परंतु यह अच्छा रहा कि श्राप समाप्त हो गया। धन्यवाद महाराज, आशा है यह पुष्प मार्ग में मेरे काम आएगा। जैसे सन्यासी के दिए चमत्कारी बीजों ने इस राज्य की समस्या दूर की, वैसे ही यह पुष्प किसी की समस्या सुलझाएगा।
राजकुमार ने अपनी यात्रा प्रारंभ की।
चलते चलते राजकुमार एक छोटे से गांव में पहुंचा। इस गांव में वह एक घर में शरण मांगने पहुंचा और द्वार खटखटाया। कुछ देर के बाद एक व्यक्ति जो करीब 40-45 वर्ष का था, उसने द्वार खोला।
मित्रों, Dev Vaani की कथाएं बहुत ही रोचक और उत्तम होती हैं। आप कथाओं को लाइक और शेयर जरूर करें मित्रों, इससे हमारा उत्साह बढ़ता है आपके सामने अच्छी अच्छी कथाएं पेश करने का।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।